नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. स्वागत है आप सभी का हमारे नए शो vyangban में। बिहार की राजनीति बिहार की राजनीति के बारे में कहा जाता है कि बिहार की राजनीति वो दलदल है जिसको आप जितना समझने का प्रयास करिएगा उसमें उतना फंसते चले जाइएगा। और बिहार के मुखिया नीतीश कुमार को आप जितना बांध कर रखने का प्रयास करिएगा, आप खुद उस धागे से दूर होते चले जाइएगा। आप अब तक समझ गए होंगे हम बात किसकी कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं BIHAR NDA में शामिल दो दल जदयू और लोजपा की। कोरोना काल के शुरू होने से पहले ही इन दो दलों के बीच बिहार में बवाल जारी है। याद होगा आपको, लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान ने बिहार में कोरोना काल से पहले बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट की अपनी बिहार यात्रा में नीतीश कुमार पर जमकर हल्ला बोला था। उस समय से ही चिराग पासवान जदयू और खासकर नीतीश कुमार को निशाने पर लिए हुए हैं। किसी न किसी मुद्दे को पकड़कर चिराग पासवान नीतीश कुमार पर उंगली उठाने से न बाज आते हैं और ना ही थोड़ा सा भी पीछे हटते हैं। बिहार में अब कुछ महीनों में चुनाव होना है। चुनाव के समय अक्सर राजनीतिक दलों के बीच का आपसी झगड़ा जनता का भरपूर मनोरंजन कराता है। राजनीति का यह एंटरटेनमेंट अब चुनाव तक लगातार जारी रहेगा, लेकिन कोरोना की वजह से इस बार एंटरटेनमेंट में थोड़ी गिरावट दर्ज की गई है। इसके लिए बाकायदा राजनीतिक दलों को माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि पांच साल में यही तो एक समय है जब राजनीतिक दल बड़ी बड़ी सभा कर जनता का मनोरंजन करती हैं। लेकिन राजनीतिक दलों के वर्चुअल रैली ने जनता की मनोरंजन की आकांक्षाओं पर ही इस बार पानी फेर दिया है। अब फिर से लौटते हैं चिराग और नीतीश पर। माना जा रहा है कि लोजपा पिछली बार दो हज़ार पंद्रह के विधानसभा चुनाव में जब बीजेपी, रालोसपा, जीतन राम मांझी की पार्टी हम और लोजपा एक साथ एनडीए में थे और उस समय लोजपा चालीस सीटों पर चुनाव लड़ी थी। यह अलग बात है कि जीत सिर्फ दो पर ही उसे मिली थी। इस बार उसका कहना है कि उसे पचास से ज्यादा सीटें चाहिए, क्योंकि पिछले बार एनडीए में चार दल थे, इस बार तीन ही हैं। लोजपा पचास सीट पर एनडीए से उम्मीदवार तभी उतार सकती है जब जेडीयू सौ से कम सीट पर चुनाव लड़े, जिसके लिए जदयू कभी तैयार नहीं होगी। सीटों के इसी खेल के लिए लोजपा नीतीश कुमार के शासन की कमियां खोज उन पर लगातार हमलावर है। लेकिन नीतीश कुमार की राजनीति के आगे बड़े बड़ों को पस्त होते देखा गया है। याद कीजिए, कुछ ऐसा ही माहौल दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव से पहले बिहार में देखने को मिला था। गठबंधन भी एनडीए का ही था। लड़ाई और कठोर से कठोर बयानबाजियां भी एनडीए के दो दलों के बीच जमकर हुई थी। नाम था जदयू और रालोसपा। कहा जाता है कि यह लड़ाई भी सीट को लेकर ही शुरू हुई थी। दो हज़ार चौदह चुनाव के समय जब जदयू ने एनडीए का साथ छोड़ दिया था, तो रालोसपा लोजपा के साथ मिलकर बीजेपी ने लोकसभा का चुनाव लड़ा था। रालोसपा ने उस दो हज़ार चौदह लोकसभा चुनाव में तीन सीटों पर बिहार में चुनाव लड़ा और सभी तीनों सीटें जीती। लेकिन खबरों के अनुसार जदयू के एनडीए में शामिल होने के बाद उसे दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव में जदयू के दबाव के कारण तीन के बजाय दो सीट देने की बात कही गई। इसी को लेकर उपेंद्र कुशवाहा जदयू से नाराज चलने लगे। नीतीश कुमार ने इस नाराजगी को झगड़े में बदल दिया और इस झगड़े को इतना बढ़ाया कि बाद में उपेंद्र कुशवाहा को एनडीए ही छोड़ना पड़ गया। अब वही खेल फिर से जदयू खेल रही है। इस बार रालोसपा की जगह लोजपा है। चिराग पासवान सीट ज्यादा पाने की चाहत में नीतीश कुमार पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहीं ऐसा लग रहा है कि अब जदयू ने लोजपा को एनडीए से बाहर कराने का ही ठान लिया है। पहले जदयू सांसद ललन सिंह ने चिराग पासवान को कालिदास कहा और सोमवार को नीतीश कुमार की सरकार में मंत्री जदयू के विजेंद्र प्रसाद यादव ने लोजपा और जदयू के बीच चल रही नोकझोंक को अमेरिका और रूस की लड़ाई घोषित कर दी है। यानी साफ है कि अब जदयू लोजपा पर आगे इतने हमले करेगी कि लोजपा खुद एनडीए छोड़ने को मजबूर हो जाए। उसके बाद BIHAR NDA में सिर्फ दो दल बीजेपी और जदयू बचेगी, जिसके बाद एनडीए में सीटों के बंटवारे का सारा झंझट ही खत्म हो जाएगा। बिना मास वोट के बिहार की सत्ता पर काबिज नीतीश कुमार को राजनीति में कम आंकने की गलती बहुतों ने की है। उम्मीद है चिराग नीतीश कुमार की राजनीति में नहीं फंसेंगे। हालांकि अभी के हालात तो यही इशारा कर रहे हैं कि नीतीश चिराग को जिधर ले जाना चाहते हैं, चिराग के कदम उसी ओर बढ़ चले हैं। खैर, बिहार की राजनीति का एंटरटेनमेंट शुरू हो चुका है, जो लगातार चुनाव के बाद भी परिणाम तक जारी रहेगा। परिणाम के बाद इस एंटरटेनमेंट में थोड़ा और क्या बहुत ज़्यादा गिरावट आ जाएगी। अभी तो एंटरटेनमेंट की शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता है क्या, यह एंटरटेनमेंट कहाँ तक पहुँचता है। बीच बीच में कुछ मसाला आता है कि नहीं, इसके बारे में भी हम अपने इस शो में आपको जानकारी देते रहेंगे। तो देखते रहिए Bihari news. फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए धन्यवाद।